Hello friends, welcome to my channel. Friends, चलिए बात करते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के बारे में। कल कैसे हम ट्रेडिंग को प्लान कर सकते हैं, कैसे हम बैंक निफ्टी और निफ्टी को ट्रेड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले बात करते हैं आज के ट्रेडिंग सेटअप के बारे में। कल हम ऑलरेडी डिस्कस किया था कि कैसे मार्केट को ट्रेड करना है। अगर आप ध्यान देंगे मार्केट बिल्कुल साइडवेज कंडीशन में ओपन हुआ कम compare to last couple of days लगातार आपके गैप अप्स हो रहे थे, उसको उसको होल्ड करते हुए बिल्कुल आपके इसी रेंज में ओपन हुआ। और ओपन होते देखिए फर्स्ट कैंडल जो है मार्केट ने एक अच्छा बेरिश बनाया, उसके मार्केट ने ट्राई किया ऊपर जाने के लिए, लेकिन ऊपर जा नहीं पाया। और पूरा दिन एक बिल्कुल आपका जो फोर्टी टू थाउजेंड का लेवल था इसी लेवल के आसपास ट्रेड करता है। दैट में दोनों जो कॉल राइटर्स थे और पुट राइटर दोनों आराम से प्रीमियम को ईट कर रहे थे। मीनवाइल सेकेंड हाफ में मार्केट में ये ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट आके जो आपका रेजिस्टेंस था वहाँ से वापस फिर सेल ऑफ आया। तो अभी आप देखें मार्केट जो वापस जो फोर्टी टू थाउजेंड के लेवल के आसपास ही फिर से वापस आ गया। तो ये आपको ध्यान रखना, मार्केट में जो आज का ट्रेडिंग सेशन है इसमें केवल स्टॉप लॉस हंटिंग हो रही थी दोनों साइड से। तो कल हमको कैसे ट्रेड प्लान करना है, कल का ट्रेडिंग प्लान बहुत ही सिंपल हमको करना है, ज़्यादा हमको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है इसमें। केवल लेवल्स को हमको वॉच करना है कि लेवल्स कौन से लेवल हमको ट्रेड करना है। अगर आप ध्यान दें कि मार्केट में ये जो है अभी आपका रेजिस्टेंस बना हुआ है जहाँ से मार्केट ने रिवर्स किया है, तो ये रेजिस्टेंस कल आपका काम करेगा। अगेन जब वापस मार्केट अगर इसके ऊपर निकलता है तो ये रेजिस्टेंस टेस्ट होगा और इसको ब्रेकआउट करता है, देन ये लेवल आपका इंपॉर्टेंट है forty two thousand three hundred forty five का लेवल। अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट करता है देन हम ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। टारगेट हमारा फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक का टारगेट हमारा होना चाहिए। इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है देन फोर्टी टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। मिनिमम लोअर साइड पर अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है तो ये हमारे पास रेंज है, ये हमारा नो ट्रेड जोन है। इस इस जोन हमको ट्रेड नहीं करना है, हम यहाँ पे देखना है कि मार्केट यहाँ बिहेव क्या क्या बिहेव कर रहा है यहाँ पे, क्योंकि मार्केट कपल ऑफ टाइम से आप देखते हैं यहाँ बार बार सपोर्ट इसको सपोर्ट मिल रहा है और सपोर्ट से सप्लाई आ रही है, बाइंग देखने को मिल रही है। तो कल इसको मार्केट अगर इस लेवल के आसपास यहाँ पे आता है और यहाँ पे एक अगेन बुलिश कैंडल कोई बनाता है, जस्ट लाइक इस तरह कुछ कैंडल्स बनाता है बुलिश टाइप की, देन मार्केट में बाइंग प्लान कर सकते हैं इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के। लेकिन अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकडाउन करके अगर पुल बैक करके देन ब्रेकडाउन करता है, मतलब एक प्राइस एक्शन बनाता है, देन शॉर्ट करेंगे और शॉर्ट अच्छे से फिर यहाँ पे कर सकते हैं। तो आपको बहुत ही कॉशियस होकर ट्रेड प्लान करना है कि कैसे मार्केट को ट्रेड करना है, क्योंकि मार्केट ऑल टाइम हाई पे आसपास है, तो काफ़ी लोग कन्फ्यूजन में होंगे कि मार्केट में बाय करें या नहीं करें, सेल करें या नहीं करें। इस कन्फ्यूजन की वजह से मार्केट जो है वॉलेटाइल होगा और साइडवेज होते हुए प्रीमियम को ईट करेगा। तो आपको अपने टर्म्स का वेट करना है, आप ऑप्शन ऑप्शन बायर हैं तो आपको वेट करना है कि मार्केट किसी एक साइड पे निकले, आइदर दिस साइड और, और दिस साइड. तो जिस साइड पे आपको मार्केट निकलेगा उस साइड आपको एक अच्छा ट्रेड देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, ये बात होगी बैंक निफ्टी की। अब चलिए बात करते हैं निफ्टी में कैसे हमको कल ट्रेड प्लान करना। Just like bank Nifty, Nifty में देखें निफ्टी में बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, दैट इज़ 18,300 का लेवल। बैंक निफ्टी ने आज सक्सेसफुली इस लेवल को होल्ड कर पाया। अगर आप देखेंगे मार्केट ने गैप हमारा ओपनिंग हुई, ओपनिंग होने के बाद मार्केट नीचे आया और नीचे आते आते आप देखेंगे जो इंपॉर्टेंट ये लेवल था इसी लेवल को होल्ड करते हुए लास्ट में क्लोजिंग भी इसी लेवल के आसपास में दी है। और देखेंगे आप मार्केट ने बुलिश करके यहाँ पे मार्केट आया, मतलब यहाँ पे भी केवल आपकी स्टॉप लॉस हंटिंग हो रही थी। तो कल का ट्रेडिंग सेशन प्लान करने टाइम आपको ध्यान रखना है कि मार्केट को निकलना कहाँ है। जो हमारे लेटेस्ट स्विंग हाई है, ये हमारा स्विंग हाई है और ये हमारा सपोर्ट है। दैट मीन्स 18,300 से लेके आपको 18,380 तक का कोई भी इसके बीच में कोई भी ट्रेड आपको नहीं करना है। आपको ट्रेड कहाँ पे करना है, जब तक मार्केट इस लेवल को यानी जो ये सपोर्ट है इसको ब्रेक डाउन करे, ब्रेक डाउन करके प्राइस एक्शन को बनाए, मार्क प्राइस सस्टेन करे, देन हमको यहाँ पे सेल प्लान करना है। बाइंग जब मार्केट इसके ऊपर निकलता है देन बाइंग की प्लानिंग करेंगे, क्योंकि आप देखेंगे इमीडिएट यहाँ के बाद अगेन आपका ये रेजिस्टेंस कम की तरफ वर्क करेगा 18,400 में 400, तो इस ये भी आपको वॉच वॉच आउट करना है। तो इसके ऊपर क्योंकि नेक्स्ट टारगेट आपका 18,500 का होने वाला है, तो आपको बहुत ध्यान रखना कि इसके ऊपर मार्केट कैसा है। और यहाँ पे एक और एक और बात आपको ध्यान रखनी है, यहाँ पे आपको अपनी पोजीशन साइजिंग को बहुत ध्यान से मेंटेन करना है, क्योंकि इस लेवल पे पोजीशन साइजिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हैवी क्वांटिटी से आपको बाई नहीं करना है, क्योंकि ऑल टाइम हाई आने के बाद यहाँ पे करेक्शन की संभावना बनी रहती है, तो उस केस में आपको थोड़ा संभल के ट्रेड प्लान करना है। तो बाइंग साइड में क्वांटिटी की क्वांटिटी थोड़ी सी आप कम रखेंगे। बात करते हैं सेल साइड की, तो अगर इसको ब्रेक करता है सेल साइड के लिए जाता है, देन आपका अगर 18,300 लेवल को ब्रेकआउट ब्रेकडाउन करता है, देन आपका नीचे साइड में टारगेट आपका eighteen thousand, eighteen thousand two hundred का आपका फर्स्ट टारगेट एंड 18,050 का आपका सेकंड टारगेट आपको नीचे साइड में देखने को मिल सकता है। उसके नीचे जाएगा तो बहुत बड़ा फॉल देखने को मिलेगा। मीनवाइल आपको एक फर्स्ट सेकंड टारगेट आप देखने को मिल सकता है। ना बात करते हैं स्टॉक्स की, जो कल जो हमें ट्रेड प्लान करना है। सबसे पहला स्टॉक की बात करें तो मन्नापुरम फाइनेंस, कल भी हमने इसको बाय करने के लिए दिया था। अगर आपने कल का वीडियो देखा हो देखिएगा, बहुत अच्छा का, काफ़ी स्टॉक दे दिया था हमने आपको, टीसीएस दिया था, पीएफसी, माइंडट्री, जेएसडब्ल्यू स्टील, काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया इन्होंने आज। तो अगर आप देखेंगे कि हमने पी मन्नापुरम फाइनेंस को इसलिए लेना है कि आज भी इसने बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट दिया है। अगर आप देखेंगे ब्रेकआउट दिया है, वॉल्यूम भी बहुत ही अच्छा खासा है। तो कल अगेन अगर जैसे ये 117 के ऊपर निकलता है तो एक अच्छा खासा रैली फिर से इसमें देखने को हमको मिल सकता है और इसलिए हम इसमें वन इस टू टू के रिस्क रिवॉर्ड के साथ पोजीशन हम बना सकते हैं। ना बात करते हैं सेकंड स्टॉक जिसमें हमको ट्रेड प्लान कर सकता है, that is your Oil India. जी हाँ फ्रेंड्स, ऑयल इंडिया की बात करेंगे। इसमें अगर देखेंगे बहुत ही बेहतरीन लेवल पे करेक्शन आ चुका है। करेक्शन आने के बाद मार्केट एक अपने लेवल पे कंसोलिडेशन फेज पे आपको ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आ गया। दैट मीन्स 200 का लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर इसके ऊपर निकलता है, यानी कि इसके ऊपर सस्टेन करता है, इसको ब्रेकआउट करता है, देन इसमें अच्छा खासा रैली आपको देखने को मिल सकता है। इसमें आपको 210 से लेकर 215 तक के टारगेट कल देखने को मिल सकते हैं। ना बात करते हैं एक और स्टॉक जिसमें कल ट्रेड प्लान कर सकते हैं, that is your Ashok Leyland. Auto sector में काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला है आज। हीरो मोटोकॉर्प भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया। ऑप्शन चेन ऑलरेडी मैंने बाय करने के लिए ऑप्शन सुबह दिया था, काफ़ी अच्छा पैसा उसमें भी बना होगा। तो अगर आप देखें ध्यान से कि मार्केट अशोक लेलैंड का एक मार्केट हाई बनाया, हाई बनाने का मार्केट कंटिन्यूस नीचे आ रहा था और यहाँ से अगर आप देखेंगे ये स्विंग लो था, इसको ऊपर अगेन दूसरा स्विंग लो, मतलब इसका जो स्विंग लो की है कंडीशन चेंज हो गई है, मार्केट अब बुलिश स्ट्रक्चर में जा रहा है और एक रेंज में अभी है। तो कल जैसे ही ये 153 के ऊपर निकलता है, 153 या 154 के ऊपर निकलता है, इस लेवल के ऊपर निकलता है तो काफ़ी अच्छा बाइंग देखने को मिल सकता है। टारगेट आपका 159 से लेकर वन वन फिफ्टी नाइन से लेकर 165 तक के टारगेट आपको देखने को इसमें मिल सकते हैं, क्योंकि वॉल्यूम भी अच्छा खासा इसमें आज देखने को मिला है। तो ये तीन तीन बेहतरीन स्टॉक्स हो गए जिसको आप कल रडार पर रखना ट्रेड प्लान करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये थी डिटेल इन्फॉर्मेशन कल के ट्रेडिंग सेटअप के बारे में। आई होप आपको ये ट्रेडिंग सेटअप जो समझ में आ गया होगा, तो इसको आप सही से प्ले जरूर करिएगा और साथ ही कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा कि कोई अगर स्टॉक्स आपको और अच्छा लग रहा हो, जिसको और एनालाइज करना तो कर सकते हैं, या कोई सुझाव हो तो भी आप जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, साथ ही जितना हो सके इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करिएगा ताकि वो लोग भी इस वीडियोज़ को देख कर कुछ लर्निंग ले सकें और कल के ट्रेडिंग में आने वाले ट्रेडिंग्स में अच्छे खासे प्रॉफिट्स जो है बना सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए एनालिसिस। पूरा देखने प्यारपूर्वक धन्यवाद।